Hello hello hello, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सबको ही स्वस्थ होगा और सही होगा और क्लास जो है वो जारी करके रखा होगा, कंटिन्यू होगा क्लास, ठीक है। तो आज का क्लास जो है वो आपको पता ही है, SI और CI का जो है ये पार्ट 2 है। जिन्होंने ये फर्स्ट पार्ट नहीं करा है SI CI का, वो कंटिन्यू करो आप फर्स्ट पार्ट SI और CI का। और जिन्होंने इससे पहले वाले चैप्टर जो है वो नहीं करा है, परसेंटेज नहीं करा है, प्रॉफिट लॉस नहीं करा है, तो आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप जो है अगर कॉन्सेप्ट को आपको शुरू से सही से समझना है तो आप प्लीज़ जो भी प्रीवियस जो क्लासेस हैं उनको आप कंटिन्यू करो, क्योंकि आप इन सारे क्लास को अगर कंटिन्यू करोगे तभी आपको जो है ना होने वाले सारे जो गतिविधियां हैं, मतलब कहने का मतलब जो तरीके हैं, जो लॉजिक यहाँ पे समझ में समझाया जाता है और यूज़ होता है, वो सारे आपको क्लास कंटिन्यू करने के बाद ही पता चलेगा। ऐसे नहीं समझ में आएगा कि कौन सा तरीका कैसे अपनाया गया, आप समझ रहे हो। तो आज जो है हम लोग SI और CI का जो है सेकेंड क्लास को कंटिन्यू करेंगे और इसके बाद जो है ये SI CI आज ख़त्म हो जाएगा और इसके बाद जो है हम पढ़ेंगे एवरेज, ठीक है। तो जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ कि अर्थमेटिक जो है, अर्थमेटिक से 7 से लेके 10 या 11 क्वेश्चंस जो है आते हैं। तो अर्थमेटिक जो है आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर है। मतलब समझो तो ये CAT का जो है, CAT का ये 50% जो है लेके बैठा हुआ है, ठीक है। तो अर्थमेटिक अगर समझ गया तो आपके लिए बहुत ही आसान हुआ CAT exam सॉल्व करना, क्योंकि अगर आपका जो है 10 से 11 क्वेश्चंस जो आते हैं, अगर उसमें से अगर आप अच्छे से ढंग से अगर आप 7+ भी करते हो ना, तो आपका 90+ तो यहीं बनता है, समझ रहे हो। और उसके बाद जो है अगर आप दो तीन क्वेश्चन जो है, 2 या 3 क्वेश्चन जो आप इधर से कर लेते हो तो 90 प्लस 95% तो इधर ही बनता है, बात समझ रहे हो। तो इस मुद्दे के अकॉर्डिंग जो है ना ये सब चैप्टर जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो सबसे पहले ये बता दूं कि आपका welcome है हमारे 11M2 IIM। आपको पता ही है क्यों और कैसे, ठीक है। टेलीग्राम लिंक जो है हमने दे रखा है, अगर आपको ज़रूरत है, न्यू अपडेट चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हो, वहाँ पे हमारे न्यू अपडेट्स आते रहते हैं। आपका कोई क्लास मिस ना हो इसके लिए न्यू अपडेट्स आते रहते हैं। हमारा क्लास पर डे एवरी डे जो है इवनिंग में 6 PM जो है वीडियोस जो है अप्रॉक्स इसके अपलोड हो जाते हैं, ठीक है। 1 घंटे का क्लास जो है रहता है। सैटरडे और संडे को जो है क्लास नहीं होता है और उसके सिवा और डे क्लास होता है। शायद ही किसी टाइम कुछ इमरजेंसी आने पे जो है क्लास नहीं होता है, ठीक है। उम्मीद करूंगा कि आपको क्लास अच्छा लग रहा होगा और आप जो है शेयर ये सब कर रहे होंगे। इवन अगर नहीं कर रहे होंगे तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए, थोड़ा शेयर कीजिए, क्योंकि ऐसा है कि अगर आप शेयर करोगे तभी हमारा जो है LRDI का जो है क्लास जो मैं बार बार बोल रहा हूँ आपके शेयर करने से ही आएगा। अगर पर वीडियोस जो है 500 प्लस आएगा एक दिन के अंदर में, तो ही जाके LRDI का जो है क्लास जो है वो आएगा, ठीक है। तो बिना किसी टाइम को गवाए चले आज का क्लास शुरू करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपसे लास्ट क्लास में कुछ क्वेश्चन पूछे थे, उम्मीद करता हूँ आपने सॉल्व किया होगा, या नहीं किया होगा तो आज सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन ये यही था कि 9 टाइम, सॉरी क्वेश्चन ये था 3 टाइम्स, ठीक है, 10 ईयर्स, तो 9 time how much years. Question यही था, आपको याद होगा ठीक से। अगर आपने लास्ट क्लास किया होगा तो क्वेश्चन यही था जो मैंने आपको होमवर्क दिया था, बोला था कि इसको जो है सॉल्व करके आना है। तो क्वेश्चन जो है हमारा यही था, ठीक है। आपने सॉल्व किया होगा तो बहुत बढ़िया, नहीं किया होगा तो आज करेंगे। इसका बहुत ही बेहतरीन ट्रिक जो है मैं बताने वाला हूँ। आज का बहुत ही बेहतरीन ट्रिक जो है मैं इसमें बताने वाला हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है कि बोल रहा है कि 3 टाइम्स जो है वो 10 ईयर्स में हो रहा है, तो 9 टाइम्स कितने ईयर में होगा, ठीक है, समझ रहे हो। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, कैसे करेंगे सॉल्व। यहाँ पे एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना कि जो भी ऐसा क्वेश्चन दिया रहेगा या कोई भी क्वेश्चन दिया होगा वहाँ पे लिखा रहेगा यूजिंग SI और CI, इन दोनों में से कुछ भी दिया होगा वहाँ पे यूजिंग SI या CI। अगर इन दोनों में से ऐसे क्वेश्चन में अगर ऐसा क्वेश्चन दिया हो, अगर इन दोनों में से कोई नहीं दे रहा है ना, तो आपका जो आंसर है ना वो होगा ना नॉन ऑफ this. इस बात का हमेशा याद रखना। अगर इन दोनों में से कोई नहीं दे रहा है तो आपका आंसर यही होगा, नॉन ऑफ this. ठीक है, इस बात को ध्यान रखना, एकदम गार्ड मान लो कि यही है। ठीक है, तो मेरी आवाज़ उम्मीद करता हूँ सही आ रही होगी। थोड़ा सा हलचल है इधर उधर का, कुछ प्रॉब्लम हो रहा होगा तो उसको थोड़ा ध्यान में रखिएगा, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। आउटसाइड इलाके के जो वॉइस हैं वो आते रहते हैं। ठीक है, तो ये क्लास शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा होगा, इसका तरीका जो है अभी अपन समझेंगे। ठीक है, तो ऐसे है कि इसको सॉल्व कैसे करना है। देखो, जैसे कि मैं क्वेश्चन में मान लिया, आज मैं मान रहा हूँ ऐसा कि मैंने बोला ऐसे, क्या बोला मैंने बोला कि यूजिंग SI, ठीक है, तो कैसे करेंगे, कैसे करेंगे? देखो एकदम प्यार से समझना, देखो लॉजिकली समझो। ठीक है, तो ऐसा है कि देखो करना क्या है, क्या कह रहा है कि 3 टाइम्स 10 ईयर्स, ठीक है, तो 9 टाइम्स how much year. ठीक है, क्या करते हैं, क्या करते हैं, SI का तरीका अपनाना है। ठीक है, SI में पता है सिंपल इंटरेस्ट जो होता है उसमें ऐड करते हैं, ये बात याद है लास्ट क्लास में मैंने किया था कि SI का मतलब होता है ऐड करना और CI का मतलब होता है मल्टीप्लाई करना। कहने का मतलब कि फिक्स नंबर का एडिशन जो है वो SI है और फिक्स नंबर का मल्टीप्लिकेशन जो है वो CI है। इस बात को समझ रहे हो? ठीक है, तो उसी चीज़ का जो है अभी यूज़ करना है। ठीक है, तो अभी देखो क्या करना है, बस ऐड करना है। देखो ये फर्स्ट है, ठीक है, इसमें +2 हुआ है, ठीक है, कितने ईयर में, 10 ईयर्स में, तभी तो ये 3 टाइम्स हुआ। बात समझ रहे हो, बात समझ रहे हो, बात समझ रहे हो? सॉरी उसके लिए इंटरप्ट हो रहा है थोड़ा सा, आउटसाइडिंग वॉइस मैंने बोला कि थोड़ा इधर उधर का जो है क्राउड आ रहे हैं, तो थोड़ा मैनेज कर लो इसके लिए, I am so sorry. हाँ, तो यहाँ पे ऐसा करते हैं, देखो मैंने बोला कि पहले ये फर्स्ट ईयर फर्स्ट टाइम में +2 टाइम्स हो रहा है, तभी तो ये 3 टाइम्स हो रहा है ना। बात समझो, ये फर्स्ट टाइम है, उसमें प्लस हो रहा है 2 टाइम्स, ठीक है, प्लस हो रहा है 2 टाइम्स, ठीक है, तब वो जाके 3 टाइम्स हो रहा है, मतलब उसको 2 टाइम्स प्लस होने में उसको 10 ईयर्स लग रहे हैं। बात समझ रहे हो? 2 टाइम्स प्लस होने में उसको 10 ईयर्स लग रहा है। तो अगले 10 ईयर में, अगले 10 ईयर्स में प्लस 2 फिर से होगा, तो ये कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा, ठीक है। फिर अगले 10 ईयर्स में, फिर अगले 10 ईयर्स में ये प्लस 2 होगा, तो ये 7 हो जाएगा। फिर अगले 10 ईयर्स में प्लस 2 होगा, तो ये 9 हो जाएगा। 9 टाइम्स।
कब उठाए रे? हैं?
हेलो हेलो, सॉरी वो थोड़ा सा इंटरप्ट हो गया था, थोड़ा कुछ टेक्निकल इशू के कारण मुझे ये जो है ये प्रॉब्लम झेलना पड़ा। I am so sorry for this. तो जैसा कि मैं बता रहा था, थोड़ा सा वॉइस में ये होगा, तो जैसा कि मैं बता रहा था, ऐसा मैं बता रहा था, हाँ, तो हम लोग यहाँ पे थे, ये कह रहा था मैं कि 9 टाइम्स तो यहाँ पे हो जाएंगे। पूछ रहा है कि 9 टाइम्स कितने ईयर बाद होंगे, तो 9 टाइम्स कितने ईयर बाद होंगे, 10 10 10 10, कितने हो जाएंगे, 40 ईयर्स बाद। आंसर समझ में आया? थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है तो थोड़ा सा मैं इसको फिर से क्लियर कर रहा हूँ। देखो ऐसा है, ये कह रहा है, ठीक है, ये कह रहा है, क्वेश्चन यही था कि वो बोल रहा है कि 3 टाइम्स जो है 10 ईयर्स में हो रहा है, तो 9 टाइम्स कितने ईयर्स बाद होंगे। तो जैसा कि मैं 1 से शुरू करूंगा SI की थ्योरम पे, तो मुझे ऐड करना है, मतलब हर 10 ईयर पे ये जो है ना 2 का एडिशन हो रहा है, एवरी 10 ईयर 2 का एडिशन हो रहा है, ठीक है। तो पहले से 1 तो था मेरे पास, प्लस 2 मैंने किया 10 ईयर में, ये हो गया 3। फिर मैं अगले 10 ईयर्स फिर इसको जो है ना 2 का एडिशन करूंगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा कितना, 5 हो जाएगा। फिर अगले 10 ईयर फिर 2 का एडिशन करूंगा, तो ये हो जाएगा 7। फिर अगले ईयर फिर 2 का एडिशन करूंगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा 9 टाइम्स। मेरे से क्वेश्चन क्या पूछा है, 9 टाइम्स, 9 टाइम्स क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। कितना, 40 ईयर्स होगा, समझ रहे हो, 40 ईयर्स होगा, समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं मैं। चलो इस टाइप के एक और क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, इस टाइप के एक और क्वेश्चन करते हैं। ये बहुत ही सिंपल लॉजिकली थ्योरी था जो आपको जो है ना लॉजिकली समझना था और कुछ नहीं, ठीक है। ऐसा करते हैं, इसको जो है ना मैं कर देता हूँ 2 टाइम्स, ठीक है। आफ्टर 8 ईयर्स पूछ रहा है, ठीक है, आफ्टर 8 ईयर पूछ रहा है, तो कैसे करोगे आप इसको? आफ्टर 8 ईयर पूछ रहा है, ठीक है, SI use करना है, कैसे करोगे, कैसे करोगे इसको? सेम वही तरीका अपनाना है, कुछ नहीं करना है, सेम वही तरीका जो है ना आपको यूज करना है। देखिए जैसा कि मैं बताया कि फर्स्ट ईयर तो होगा ही, प्लस ये जो है ना, प्लस जो ये है ना 10 ईयर्स में ये +1 हो रहा है तो 2 हो रहा है, यही है ना क्वेश्चन। 10 साल में 2 टाइम्स, ठीक है, तो 8 टाइम्स कितने होंगे, फिर +1 होगा कितने साल में, 10 ईयर्स में, ये हो जाएंगे 3, फिर +1 होगा, ठीक है, तो कितना हो जाएगा ये 4, फिर +1 5, फिर +1 6, +1 7, +1 8, 8 टाइम्स करने थे इसको, यही पूछ रहा हूँ ना, 8 टाइम्स कितने ईयर बाद होंगे, कितने, 10 20 30 40 50 60 70, 70 साल बाद जो है ना ये जो है ना 8 टाइम्स होंगे। बात आ रही है समझ में? 70 साल बाद जो है ना ये 8 टाइम्स होगा। क्वेश्चन को समझ रहे हो, लॉजिकली करना है, ठीक है। यहाँ पे जो है ईयर भी चेंज होगा, ठीक है, यहाँ ईयर भी चेंज हो सकते हैं, तो उसको है ना आपको वैसे ही लॉजिकली आपको लॉजिक के अकॉर्डिंग करना है। ऐसे जो है मेरा जो है ना टॉप 20 क्वेश्चन जो है ना, ठीक है, परसेंटेज का, ठीक है, ये बहुत जल्द आने वाला है, ठीक है। टॉप 20 क्वेश्चंस जो है ये आएंगे परसेंटेज के, ठीक है। उसके बाद आएंगे प्रॉफिट लॉस के, उसके बाद SI और CI के। इसमें जो भी है ना CAT टॉप 20, तो इस वीडियो को आप एकदम ध्यान से देखना। ये जो है जो मेरे सेशन में अपलोड होगा, ठीक है। अगर आप अभी कर रहे हो तो थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन अगर आप थोड़ा लेट हो तो अपलोड हो गया है, ठीक है। आप जाके सेशन से देखना इसको। सेशन में देखोगे आपको जो है ना टॉप 20 जो कैट लेवल, जो original CAT level, actual CAT level जो क्वेश्चंस होते हैं ना, वो सारे के सारे हैं उसमें। आपके लिए वो बहुत ही बेनिफिट वाली जो है ना क्वेश्चंस है, कॉन्सेप्ट है, ठीक है। आपको उसमें समझ में आएगा। अगर आप सारे के सारे क्लास कर रहे हो ना तो आपको वो वाले जो क्वेश्चंस है ना उसमें से आप जो क्वेश्चन करोगे तो आपका जो है ना और लॉजिक जो है ना स्ट्रांग होगा। वो सारे के सारे ओरिजिनल एक्चुअल कैट क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, टॉप 20 क्वेश्चंस, तो देखना मत भूलना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन समझ में आ गया, ठीक है। अब आगे इसी का जो है ना तरीका अपनाते हैं CI पे, ठीक है, CI पे। अब यूजिंग CI करना है, ठीक है, यूजिंग CI करना है। 3 टाइम्स वाले कर लेते हैं पहले, फिर 9 टाइम्स वाले करेंगे। सॉरी I mean मतलब पहले 3 टाइम्स वाले कर लेते हैं, फिर उसके बाद 2 टाइम्स वाले करेंगे, ठीक है। तो ऐसा है, देखो आप जो पढ़ रहे हो ना, जो भी पढ़ रहे हो ना, आपको जो है ना इसको है ना प्रेशर में नहीं पढ़ना है, फिर आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो जैसा कि मैं बताया गया CI में हमेशा मल्टीपल होता है, आपको मल्टीप्लाई करनी होती है। SI में आपको एडिशन करना रहता था। तो कैसे करोगे आप? सिंपल वही लॉजिक लगाओ। इसमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो 3 टाइम्स है 10 ईयर में, मतलब कितना मल्टीप्लाई हुआ होगा, दिमाग लगाओ कितना मल्टीप्लाई हुआ होगा। 3 से मल्टीप्लाई किया होगा तभी तो यहाँ पे 3 आया होगा ना 10 ईयर्स में। अगर 1 में मैं 3 से मल्टीप्लाई करूँ तभी तो 3 आएगा ना। तो 10 ईयर्स में ये बोल रहा है 3 टाइम्स, मतलब 10 ईयर्स में 3 टाइम्स, तो 3 into 1 = 3, ठीक है, 10 ईयर्स हो गया। 9 टाइम्स पूछ रहा है, इसमें फिर मैं क्या करूँगा, 10 ईयर ऐड करूँगा, क्योंकि मेरा तो हर 10 ईयर पे 3 का जो है 3 से मल्टीप्लाई तो होना है हर 3 ईयर में, सॉरी I mean her 3 times के लिए मुझे 10 ईयर्स चाहिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यहाँ पे तो मल्टीप्लाई होगा, ये हो जाएगा 9 टाइम्स, कितना साल? 10 और 10 20 ईयर, 20 ईयर के लिए जो है ना वो जो है ना 9 टाइम्स हो जाएगा। समझ रहे हो बात को? समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं मैं? बात को समझ रहे हो? बस मुझे जो है ना एडिशन और मल्टीप्लाई का ही ध्यान रखना है SI CI में। SI का मतलब एडिशन, CI का मतलब मल्टीप्लाई। इस बात का हमेशा ध्यान रखना, ये हर जगह काम आएगा। बात को समझ रहे हो? अब 2 टाइम्स वाले जो क्वेश्चन थे वो कर लेते हैं, ठीक है। इसमें क्या करना है, 1 तो पहले से था ही, 10 ईयर में 2 टाइम्स मतलब 2 से मल्टीप्लाई, ठीक है, समझ रहे हो, 2 हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। फिर क्या होगा, 2 से मल्टीप्लाई अगले 10 ईयर्स के लिए कितना हो जाएगा, 4, और फिर 4 में फिर से 2 से मल्टीप्लाई 8, कितने, 30 ईयर्स, कितने टाइम्स, 8 टाइम्स। समझ रहे हो, बात आ रही है समझ में? इस टाइप के क्वेश्चन जो है ना आपके स्नैप में मिलेंगे और इसके कुछ पार्ट्स जो है ना आपको कैट में मिलेंगे। तो कैट में तो आपको पता है कि थोड़ा लॉजिकली क्वेश्चन आता है, तो इस टाइप के क्वेश्चन जो है ना स्नैप और कैट के ही लेवल के क्वेश्चन जो हैं आप अभी कर रहे हो, तो ये उसी टाइप के क्वेश्चन हैं। तो आपको बड़े ही ध्यान से आपको जो है ना इस क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा, ठीक है। आओ नीचे एक क्वेश्चन दिया हुआ है उसको सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, एक बार क्वेश्चन को रीड करो। इसको जो है ना हम लोग पहले सिंपल इंटरेस्ट पे करेंगे, फिर कंपाउंड इंटरेस्ट पे इसको जो है ना सॉल्व करेंगे। तो पहले आप सिंपल इंटरेस्ट वाला आप जो है ना खुद से ट्राई करो। अगर खुद से ट्राई करो, अगर खुद से हो जा रहा है तो ठीक है, खुद से हो जा रहा है तो ठीक है, अगर खुद से नहीं हो रहा है तो आप जो है ना पहले एक बार खुद से ट्राई कर लो और उसके बाद है ना फिर वीडियो को आप जो है ना कंटिन्यू करके देखना कि सॉल्यूशन क्या है। लेकिन खुद से पहले एक बार ट्राई करो, जितना प्रैक्टिस करोगे ना उतना सही रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप जो है यहाँ तक पहुँचे हो, तो उम्मीद करता हूँ कि आप जो है ना क्वेश्चन भी सॉल्व कर रहे होगे। और मॉक की बात रही तो आप पहले अभी अर्थमेटिक ख़त्म हो जाने दो, उसके बाद जो है ना आप सेशन वाइज सेशन जो है ना मॉक देना। अभी फुल मॉक देने का कोई जो है ना फ़ायदा दिख नहीं रहा है अगर आपका जो है ना कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ है तो, ठीक है। वो आपको डीमोटिवेट कर देगा अगर अभी आप मॉक दे रहे हो बिना कोई कॉन्सेप्ट और बिना कोई क्वेश्चन सॉल्व किए तो, ठीक है। तो ये उन स्टूडेंट के लिए हैं जो उनके लिए हैं जो अभी कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं, ठीक है।
तो चलो फिर इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखो क्या बोल रहा है, बोल रहा है सिंपल है, if an amount at simple interest twice in 8 year, ठीक है, मतलब 2 टाइम्स हो जा रहा है 8 इयर्स में, ठीक है, तो it will become how many times in 16 years, ठीक है, ये क्वेश्चन बोल रहा है 16 इयर्स। क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज है, देख रहे हो, उसमें टाइम्स दिया था, इसमें ईयर्स दिया है, ठीक है, तो कितने, how many times in 16 years, समझ रहे हो, समझ रहे हो। देखो करना कुछ नहीं है, बस वही करना है। 2 टाइम्स 8 इयर्स में क्या है, सिंपल इंटरेस्ट है, ठीक है, पहला फर्स्ट ईयर प्लस कितना होगा 1, 8 इयर्स, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा 2, फिर प्लस होगा 1, ये कितना हो जाएगा 8 इयर्स, ये कितना हो जाएगा 3, समझ रहे हो बात को, 3। मुझे कितना 16 इयर्स दिया है, 8 और 8, 16 इयर्स कितना हो जाएगा 3 टाइम्स। क्वेश्चन को समझो क्या बोल रहा है, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन यही तो बोल रहा है ना कि 2 टाइम्स हो रहे हैं 8 इयर्स में, ठीक है, 2 टाइम्स हो रहे हैं 8 इयर्स में, तो 16 इयर्स में कितने टाइम्स होंगे, ठीक है, पर ईयर के एडिशन कितना है, +1 हो रहा है, मतलब पहले तो 1 था, +1 किया, फिर ये 2 हो गया, फिर इसमें +1 करूंगा 3 हो जाएगा, 8 इधर 8 इधर, 3 टाइम्स। समझ रहे हो, बात आ रही है समझ में, क्या आ रही है बात समझ में, समझ में आया कैसे हुआ है, ठीक है। अब करते हैं इसी को जो है ना CI पे करते हैं, इसी क्वेश्चन को है ना CI पे करते हैं, ठीक है। अब जो है थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, इसकी जगह CI कर देता हूँ। ये क्वेश्चन को जो है ना अब CI पे सॉल्व करके दिखाओ, CI पे जो है ना सॉल्व करके दिखाओ, खुद से कर लोगे, हो जाएगा खुद से, सिंपल है, मल्टीप्लाई करना है। 1 into 2, ठीक है, 8 ईयर्स, 2 का एडिशन 2 टाइम, सॉरी 2 से मल्टीप्लाई 2 टाइम्स 8 ईयर्स में, फिर अगले 2 ईयर्स में फिर से 2 से मल्टीप्लाई, कितना होगा 4। तो 16 ईयर्स में यूजिंग CI वो हो जाएगा कितना, 4 times. Using CI in 16 years कितना होगा, 4 टाइम्स, 4 टाइम्स हो जाएंगे वो, ठीक है। तो यहाँ तक ये क्वेश्चन समझ में आया। उम्मीद करता हूँ कि आगे भी जो है आप जो है इसको लॉजिकली आप सॉल्व करोगे। इस टाइप का और सारे जो है क्वेश्चन आपको खुद से जो है सॉल्व करते रहना है, ठीक है, तभी जो है ना आपका जो है ना बेस मजबूत होगा। तो हाई लेवल क्वेश्चन जो है अब हम करते हैं थोड़े कैट लेवल टाइप्स क्वेश्चंस, ठीक है। तो यहाँ तक आपने कॉन्सेप्ट सीख लिया कि ये कैसे होता है, ठीक है। तो कैट लेवल क्वेश्चन जो है वो करेंगे अभी। एक दो कॉन्सेप्ट जो है अभी सिखाना आपको बाकी है, बताना बाकी है, तो वो सारे के सारे क्वेश्चन जो है सॉल्व करेंगे अभी, ठीक है। तो ये तो समझ में आपको आ गया, ठीक है, ये तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। इस टाइप के क्वेश्चन भी करेंगे, ठीक है। उससे पहले जो है एक क्वेश्चन जो है मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है, इस क्वेश्चन को आप करो, ठीक है, इस क्वेश्चन को जो है ना आप करो। ये क्वेश्चन जो है बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, कैट लेवल क्वेश्चन है, आप इसको सॉल्व करो। आप समझ रहे हो, आप इसको जो है ना सॉल्व करो। तो अभी तक जो भी बने हो, अगर आपको क्लास सही लग रहा है, पसंद आ रहा है, तो ऐसा है कि ये जो क्लास है हमारी टोटली फ्री है, सब कुछ हमारा फ्री है, ठीक है। इतना मेहनत चल रहा है बस आपके लिए, बस आपको करना कुछ नहीं है, थोड़ा सा मेहनत करना है आपको जो है क्लास को जो है लाइक करते रहना है, शेयर कर लेना है चैनल, और दोस्तों के साथ शेयर करना है, ठीक है। दोस्तों के साथ शेयर करो, सब्सक्राइब करो। ये तो नॉर्मली प्रमोशन वाली बात हो गई, लेकिन प्रमोशन ये आपके लिए बेनिफिट वाली बात है कि बार बार बता रहा हूँ। LRDI की क्लास अगर आपको चाहिए तो आपको जो है ना चैनल पर रीच लानी होगी, और ये कर सकते हो तो आप ही कर सकते हो। हमें कोई मतलब नहीं है इस चैनल से कि हमारा चैनल जो है प्रॉफिटेबल चैनल नहीं है, मतलब हम इससे कोई बेनिफिट और प्रॉफिट कमाने के लिए जो है चैनल खोले नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। हमारा जो है यही कॉन्सेप्ट है कि हम भी जो है कॉन्सेप्ट को जो हमारे पास ज्ञान है उसको और लोगों के साथ ज्ञान बांटो। कहते हैं ना, वो लोगों का कहना है कि ज्ञान बांटने से ना और ज़्यादा ज्ञान बढ़ती है, बस यही बेनिफिट हो रहा है, ठीक है, और कुछ नहीं है। तो आपको बस यही करना है जो मैं बता रहा हूँ, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन करो। क्वेश्चन क्या है, एक बार खुद से ट्राई करो, फिर नहीं होगा कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि a certain amount becomes Rs 5760 in 2 years and Rs 6921 in 3 years, ठीक है, समझ रहे हो। तो what is the principal amount at the rate of interest using CI, समझ रहे हो, CI का यूज करना है यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आ गया। A certain amount become Rs 5760 in 2 years and Rs 6921 in third years, ठीक है, 3 years। तो what is principal amount at the rate of interest using CI, ठीक है। इस क्वेश्चन को कैसे करना है, सिंपली मुझे क्या करना है, इंटरेस्ट यूज करना है, इंटरेस्ट अमाउंट मुझे प्रिंसिपल अमाउंट चाहिए, प्रिंसिपल अमाउंट मुझे निकालना है, ठीक है। तो उसका कैसे करेंगे, तो प्रिंसिपल अमाउंट निकालने के लिए सबसे पहले मुझे देखो सेकेंड ईयर जो है मेरी अमाउंट जो है 5760 है, ठीक है। आफ्टर 3 इयर्स मेरी अमाउंट जो है वो हो जा रही है 6921, ठीक है, यही हो रही है, यही हो रही है, यही हो रही है ना। अब देखो इन दोनों में डिफरेंस कितने का है, ठीक है। तो अगर डिफरेंस निकालूंगा तो 6921 माइनस 5760, 5760, ठीक है। इससे जो है मैं डिफरेंस निकालूंगा, कैसे निकलेगा, डिफरेंस निकाल लेते हैं, क्या आएगा अपना डिफरेंस, क्या आएगा, कुछ नहीं है यार, क्वेश्चन को है ना लॉजिकली सॉल्व करना है, समझो, ठीक है। लॉजिकली सॉल्व करोगे क्वेश्चन जो है ना ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएगा। यही हमारा क्वेश्चन था, ठीक है। डिफरेंस कितने का आ रहा है, 1161 का, यही आएगा डिफरेंस, आएगा ना, आ जाएगा डिफरेंस। अब मुझे क्या करना है, इसका बस ये वैल्यू निकाल लेना है कि ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है ये इसके कितने हैं, क्योंकि सेकेंड ईयर यही था ना, ये इसके कितने परसेंट के बराबर है। क्योंकि पहले अगर सेकेंड ईयर का पता चलेगा कितने परसेंट इसमें लिया गया है, तभी तो ये हमारा थर्ड ईयर निकलेगा ना, बात समझ रहे हो। तो वैल्यू निकालने हैं, तो 1161 बाई 5600 760 इंटू 100 कितने परसेंट के ये बराबर है, मुझे ये निकालनी है, ठीक है। ठीक है, अप्रॉक्स जो है ये हो जाएगा कितना, 20%। निकाल के चेक करो, 20% मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गया, समझ रहे हो। कोई फार्मूला का यहाँ पे ज़रूरत दिख रहा है आपको? कोई फार्मूला का ज़रूरत यहाँ पे दिख रहा है? अरे कोई फार्मूला का ज़रूरत यहाँ पे, कोई फार्मूला का यूज़ करना ही नहीं है। अरे सिंपल है यार, रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गया, रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गया, प्रिंसिपल वैल्यू निकालना है जैसे मैंने बताया था, ठीक है। 120 से है CI, बस CI वाला डाल दो, ऐसे ही ना निकालते हैं CI। Total amount दे रखा है, ठीक है, P निकालना है। अरे ऐसे ही तो करते हैं ना, बताया तो था आपको लास्ट क्लास में, ऐसे ही तो करते हैं। गया गया गया, ठीक है, क्लियर करो, निकाल लो, P equal to 4000। Check करके देख लो इसको, चेक करके एक बार देख लो खुद से, बात समझ में आ रही है क्या बोला मैं। ये क्वेश्चन जो है ना कैट लेवल क्वेश्चंस होते हैं, ये आपको ये इंस्टॉलमेंट वाला है, मैंने बताया था कि SI CI में इंस्टॉलमेंट वाला जो क्वेश्चंस जो आते हैं ना, वही है ये इंस्टॉलमेंट वाला, ठीक है। तो क्या करना है, क्या करना है आगे, एक बार और बता देता हूँ, एक बार फिर से समझ लो। बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट जो है ना इस क्वेश्चन में यूज हुए, ठीक है। एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना, मेरा जो ये अमाउंट जो था ना, ये जो अमाउंट जो था ना, ये सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर का था, मतलब 2 साल में इतना दे रहा है और 3 साल में इतना दे रहा है, ठीक है। इस चीज़ को हमेशा याद रखना, क्वेश्चन चेंज हो जाएगा। क्वेश्चन में ये भी कह सकता है कि फर्स्ट ईयर उसका इतना अमाउंट था, सेकेंड ईयर जो है उसका इतना अमाउंट था, थर्ड ईयर उसका इतना अमाउंट था। तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड इसका ध्यान रखना, ठीक है, समझ रहे हो, उस टाइप के भी क्वेश्चन आएंगे आपको जो है, उस टाइप के क्वेश्चन जो है ना टॉप 20 में जो है ना उस क्वेश्चन को क्लियर करवाएंगे। तो हमारा टॉप 20 जो है ना, टॉप 20 कैट, एक बार फिर दिला दूँ याद, कैट टॉप 20 क्वेश्चंस, इसके जो वीडियोस हैं ये आप देख लेना, ठीक है, सारे चैप्टर्स के होंगे, ठीक है, ये आप देख लेना। तो देखो पहले मुझे निकाल लेना है इन दोनों का कंपेयर, कितना था हमारा 11662 के अप्रॉक्स होगा, ठीक है, यही था ना हमारा कंपेयर, 1161 है क्या यार, ठीक है, इन दोनों का कंपेयर देख लेना है, ठीक है। अब मुझे ये पता करना है कि सेकेंड ईयर में ये जो है इससे 1161 जो है ना कम है, तो कहने का मतलब कि ये जो है हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट है, ये जो अमाउंट जो दिया है ये रेट ऑफ इंटरेस्ट है। तब अब ये रेट ऑफ इंटरेस्ट है तो ये मुझे निकालना ये है कि ये इसके कितने परसेंट के बराबर है, ठीक है, इक्वल है, ठीक है, बस यही करना था, यही करना था। 20% के अप्रॉक्स आएगा, ठीक है, 20% आ गया। पी की वैल्यू निकालनी है 120 CI, ठीक है, 2 इयर्स का था, ठीक है, 5760, पी की वैल्यू हमारी आ जाएगी 4000 आंसर। अगर इस जगह पे ये रहता, अगर ये रहता कि 3 इयर्स का दिया है, 4 इयर्स का दिया है, तो भी तो यही करते ना, तो यहाँ पे ऐड हो जाता 120। बात समझ रहे हो क्या बता रहा हूँ मैं, क्या मैं बता रहा हूँ, इस बात को समझ रहे हो, ठीक है। अब चलो आगे क्वेश्चन करते हैं एक, वही बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, लेकिन उससे पहले ये क्वेश्चन जो है आपको करना है, बेहतरीन क्वेश्चन है ये, ठीक है। क्वेश्चन को रीड करो, ठीक है, उसके बाद आपको 2-3 कॉन्सेप्ट और बताऊंगा, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आपको जो है ना क्लासेस जो है ना हमारी समझ में आ रही होगी।
तो पहले क्वेश्चन को रीड करो, क्या बोल क्या रहा है क्वेश्चन को जो है ना रीड करो। ये भी कैट लेवल क्वेश्चन है, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है ना, अभी आज जो भी कॉन्सेप्ट हो रहा है ना वो सारे के सारे कैट लेवल है, कैट लेवल जैट लेवल जो है ना ये क्वेश्चन है, ठीक है। आईएफटी में जो है ना, आईएफटी स्नैप में थोड़ा सा इजी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन को है आप सॉल्व करो खुद से, थोड़ा 1 मिनट 2 मिनट टाइम दो इसमें, मैक्स टू मैक्स 3 मिनट्स देना, उससे ज़्यादा मत देना, ठीक है। उसके बाद जो है आप वीडियो को कंटिन्यू करके देख लेना, अगर बन गया तो ठीक है, नहीं बना तो वीडियो को कंटिन्यू करके आप एक बार देख लेना, ठीक है। इसका आंसर बता दूं 10,000 होगा, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट को क्लियर करना ही हमारे चैनल का उद्देश्य है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, मैं बोल रहा हूँ हमारे चैनल का यही उद्देश्य है कि कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो, नो फार्मूला नो ट्रिक्स, बस लॉजिकली जितना सॉल्व हो जाए, क्योंकि लॉजिकली करना ही जो है ना कैट के लिए बेनिफिशियल होता है, क्योंकि कैट में जो है क्वेश्चन रिपीट्स नहीं करते, बात समझ रहे हो। कैट में कभी भी क्वेश्चन रहना रिपीट नहीं करते। हाँ, लेकिन एक चीज़ याद रखना, कॉन्सेप्ट वही रहेगा, कॉन्सेप्ट वही रहेगा, बस क्वेश्चन को ये घुमा देगा, चेंज कर देगा, ठीक है। आपको बस सोचना है, तो समझ रहे हो। तो रटन टू विद्या जो हम लोग कहते हैं ना, रटन टू विद्या, वो किताबी कीड़ा, वो यहाँ पे नहीं बनना है। यहाँ पे किताबी कीड़ा जो होते हैं ना, उनका कोई मतलब नहीं है कि किताब पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के जो है ना, ठीक है। तो यहाँ पे दिमाग से काम लेना, तो दिमाग की जो पावर को है ना उसको इंक्रीज करो विदाउट एनी प्रेशर। प्रेशर अगर माइंड में है फिर आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, फिर तो प्रेशर में आपको है ना माइंड जो है ना काम नहीं करती है, समझ रहे हो। तो चलो इस क्वेश्चन को करते हैं। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है an amount is kept in a bank at 10% interest compound annually, ठीक है। If the interest been 12% compound semi annually, the amount after 1 year would have been Rs 236 more, ठीक है। तो what was the principal amount kept in the bank, kept in the bank, ठीक है। तो ये क्वेश्चन करने के बाद है ना आपको मैं 2-3 चीज़ जो है वो आपको मैं बताऊंगा, तभी जाके है ना आपको है ना ये क्वेश्चन का मतलब समझ में आएगा, या फिर अभी नहीं समझ में आ रहा होगा। सेमी तो आपको पता है, अगर आपको पता है सेमी तो ठीक है, अगर नहीं पता है सेमी तो जो है ना मैं आगे वाले मतलब अभी ये क्वेश्चन सॉल्व कर देता हूँ, इसके बाद जो है ना आपको ये सब का कॉन्सेप्ट आपको बताऊंगा। तो मेरा पर्पस जो है ये जो पहले क्वेश्चन सॉल्व करना, उसके बाद आपका जो है ना कॉन्सेप्ट क्लियर करना। थोड़ा ध्यान में रखने होगे तो आपको समझ में आएगा कि वाकई में इस क्वेश्चन में हुआ क्या था। ठीक है, ठीक है, तो चलो पहले क्या बोल रहे हैं सिंपली इसमें क्या है, क्या बोल रहा है इसमें, कंपाउंड CI का यूज हुआ है, ठीक है, CI का यूज करना है क्या, ठीक है, चलो फिर करते हैं। प्रिंसिपल वैल्यू मुझे पता नहीं है, ठीक है, तो प्रिंसिपल वैल्यू मुझे पता नहीं है तो प्रिंसिपल के लिए मैं रख दूंगा P, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे लिखा है if the interest been 12% compound semi annually, semi समझ रहे हो, सेमी एनुअली मतलब साल में दो बार, हर 6 मंथ पे, समझ रहे हो, हर 6 मंथ पे। तो अभी देखो, तो अगर हर 6 मंथ पे लग रहा है 12% इसका एनुअल चार्ज है, और यहाँ पे सेमी एनुअली बोल रहा है, मतलब जो है हर 6 मंथ पे इसको 6% लगेगा। घबराओ नहीं, ये कॉन्सेप्ट आगे क्लियर होगा, ठीक है, ठीक है, 12% है तो ऐसे ही होगा, ठीक है। अब हम करेंगे माइनस, बस टेबल में सजाओ कैसे बोल रहा है। उसके बाद क्या आ रहा है कि 10% इंटरेस्ट कंपाउंड एनुअली, यहाँ पे सेमी का नहीं है, यहाँ पे डायरेक्ट है, कोई सेमी नहीं है, यहाँ पे 10% है, ठीक है, 10% है, ठीक है। तो क्या होगा, P की वैल्यू मुझे पता नहीं है, वही तो निकालनी है, 110 हो जाएगा बाई 100, कितना, तो amount after 1 year would have been, कितना हो जा रहा है, मोर कितना हो रहा है 236, इतना मुझे चाहिए, मोर हो रहा है, ठीक है, इन दोनों के करने पे, ठीक है, यही हो रहा है ना। अब बताओ इस क्वेश्चन को यहाँ अगर आप टेबल में आप क्लियर कर लोगे तो क्या इस क्वेश्चन का कोई दम है? इतना हार्ड क्वेश्चन जो है आपने एक लाइन में अगर सजा लिया तो क्या ये क्वेश्चन जो है आसानी से होगा? P की वैल्यू अब निकल जाएगी, निकलेगी, सिंपल है यार, निकल ही जाएगी। क्या है, इसको सॉल्व करो, P की वैल्यू आ जाएगी।
समझ रहे हो क्या है? इसको सॉल्व करो, P की वैल्यू आ जाएगी। सॉल्व कर ही लिए होगे, सॉल्व करो, चलो करते हैं, इसका निकालते हैं, मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो ऐसा करते हैं कि आप पॉइंट में ही कर लेते हैं सीधा, ठीक है। तो ये हो जाएगा 1.1 इतना होगा। देखना अगर कैलकुलेशन मिस्टेक होगा तो ध्यान देना, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे ये हो जाएगा तो 1.1 हो जाएगा, ठीक है, 236। यहाँ तक उम्मीद करता हूँ हो गया होगा, ठीक है। अब कुछ करना है, अरे कुछ करना है यार, इसको इससे मल्टीप्लाई माइनस कर देना है, इसको इससे माइनस कर देना है। इसके बाद कुछ करना है, कुछ करना है, पॉइंट, इसको इससे माइनस करोगे तो यही होगा ना, 236 आ गया। इनकी वैल्यू निकालनी है, 36 बाई कितना हो जाएगा, हो जाएगा 0 2 36, यही होगा ना, कट कर दो, 10,000 हो गया, आ गया। समझ में आया? अगर नहीं समझ में आया तो अभी जो है एक दो कॉन्सेप्ट इसका जान लो तो आपको है ना समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली में यहाँ पे हुआ क्या है। सेमी का मतलब आप समझ रहे हो, सेमी का मतलब होता है हाफ ऑफ ईयर, मतलब हर 6 मंथ पे, ठीक है, हर 6 मंथ पे सेमी होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे समझो एक दो कॉन्सेप्ट है उसको क्लियर करते हैं, ठीक है, तो आपका SI जो है ना पूरा क्लियर, ठीक है। यहाँ पे क्या रहा है, कि CI जो है, जैसे उस क्वेश्चन का लेते हैं 12% पर ईयर, ठीक है। अब मैं बोला कि इसको जो है ना आपको सेमी में चेंज करना है, सेमी एनुअली में, ठीक है। तो इसको कैसे चेंज करोगे? हर 6 मंथ पे, पर 6 मंथ कैसे 6 करोगे इसको? 6 6 गुना करोगे, 6% इधर 6% इधर। अगर आप गए किसी बैंक से में जो है वो 12% आपको एनुअल देता है, ठीक है। आपने 6 मंथ बाद गया और कहा कि मुझे जो है अपने अमाउंट का जो है इंटरेस्ट मुझे बताओ कितना हुआ, तो बैंक जो है आपका 12% थोड़ी ना ऐड करेगा, वो तो 60% करेगा, ठीक है। क्योंकि वो तो कैलकुलेशन जो है भले आपको बता तो रहा है एनुअली, लेकिन कैलकुलेटर तो जो कैलकुलेशन हो रहा है वो आपके मंथ पे हो रहा है ना, समझ रहे हो। अगर यहाँ पे अगर बैंक से आप बोलो कि 2 मंथ्स के बाद आप जाके उससे बोल रहे हो कितना होगा, तो उसका एक साल में जो है 12% बोल रहा है, एक साल में 12% बोल रहा है, तो पर मंथ जो है उसका 1 ही परसेंट होगा ना। तो आफ्टर 2 मंथ्स 2% का ही आपको इंटरेस्ट देगा वो, समझ रहे हो बात को, समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ मैं? तो इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है। सेमी पता होना चाहिए, हाफ हाफ सेमी एक ही होता है। आपको क्वार्टर पता होना चाहिए, क्वार्टर कितना होता है, क्वार्टर क्या होता है, 3 मंथ्स वाले, एवरी 3 मंथ्स, 3 मंथ्स, ठीक है, क्वार्टर हो जाते हैं, समझ रहे हो, एवरी 3 मंथ्स क्वार्टर हो जाते हैं, ठीक है। एक दो और कॉन्सेप्ट रह गया है, ठीक है, उसको है ना अगले क्लास में हम लोग क्लियर कर लेंगे। थोड़ा सा ये वीडियो जो है छोटा हो जा रहा है, थोड़ा सा कुछ इमरजेंसी काम के कारण, ठीक है। एक ज़्यादा नहीं, बस 5-10 मिनट का और रहेगा। आप अगले क्लास में इसको जो है ना हम लोग क्लियर करेंगे। एक अच्छा क्वेश्चन भी है वो कर लेंगे, CI complete हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो आज के लिए इतना रहने देते हैं, ठीक है। अगले क्लास में जो है कुछ करना नहीं है, अगले क्लास में जो है हम लोग करेंगे। अगले क्लास में मेरा एवरेज क्लास है, उसको आप जो है ना क्लियर करना, एवरेज क्लास पूरा कर लेंगे, ठीक है।
तो अगर यहाँ तक रुक गए हो तो लाइक वाइक कर देना, शेयर कर देना, ठीक है, और जो भी करना है कर देना यार, सब्सक्राइब कर लेना आपके बेनिफिट के लिए, ठीक है। तो बने रहो हमारे चैनल के साथ। उम्मीद करते हैं कि कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा, लॉजिकली आप सॉल्व कर रहे होगे अगर यहाँ तक अभी कॉलेज आपने क्लास किया है तो, ठीक है। तो चलो ठीक है, फिर मिलते हैं।